हेलो बच्चों, मेरा नाम Pawan Kumar Gupta, team physics CLC Sikar. शुरुआत करते हैं हमारे मिड सेशन टेस्ट सीरीज के टेस्ट नंबर सिक्स, जिसमें हम टॉपिक कवर करने वाले हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और करंट इलेक्ट्रिसिटी। तो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन में। टू पॉइंट चार्जेस आपको गिवन है, इन चार्जेस को आर डिस्टेंस पे रखा तो इनमें एफ फोर्स लग रहा है, तो इनकी डिस्टेंस क्या होनी चाहिए ताकि ये फोर एफ फोर्स एक्सपीरियंस करे जब इनको एक डायइलेक्ट्रिक सिक्स के मीडियम में रखा जाए। तो सिंपल सा देखो, अपने पास जो फॉर्मूला होता है वो क्या कहता है कि फोर्स जो होता है एयर में वो होता है K Q one Q two upon R square. फिर जो एफ डैश है वो क्या हो गया, K Q one Q two upon epsilon R into R square. ये तो अलग अलग मीडियम में इनके फोर्स जो है, एक तो एयर में और एक वैक्यूम में। फिर उन्होंने बोला कि एफ डैश जो है वो कितना होना चाहिए फॉर एफ, यानी कि K Q one Q two upon epsilon R R square, K Q one Q two upon R square और इसका चार गुना, तो ये K Q one Q two खत्म हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा one upon sixteen R square four upon R square. तो अब इस केस में देखो यहाँ पर इन्होंने अपन से कैपिटल आर की पूछी, वैल्यू पूछी, तो कैपिटल आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, कैपिटल आर की वैल्यू हो जाएगी आर बाई सिक्सटी फोर है ना स्क्वायर, और इस पूरे का वन बाई टू करना है, मतलब कि आर बाई एट। तो मेरा आंसर क्या हो जाएगा बेटा इसका R by eight, third option correct है, इसमें कोई कंफ्यूजन इसमें। फिर उसके बाद अपन बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। सेकंड क्वेश्चन पर आ जाओ, नोट कर लो इसको। सेकंड क्वेश्चन में देखो यहाँ पर आपको चार्ज पार्टिकल चार्ज क्यू का मास एम का है और इसको थ्रो किया गया है ग्राउंड से स्पीड you और angle theta from the horizontal, electric field जो है वो एक्टिंग वर्टिकली डाउनवर्ड। अब देखो यहाँ पे एक चार्ज जो है ना वो इस तरह से अपन ने फेंका है क्यू चार्ज और एम मास का पार्टिकल इस तरह से। आपको इसकी रेंज पूछी है। अब हमें रेंज के लिए पता है प्रोजेक्टाइल का कंसेप्ट क्या कहता है, रेंज का फॉर्मूला क्या होता है, U square sine two theta upon G. अभी जी एक्चुअली क्या होता है, वाई डायरेक्शन में एक्सेलरेशन, लेकिन यहाँ वाई डायरेक्शन में ग्रेविटेशनल फील्ड mg force के साथ साथ एक और फोर्स लगेगा इलेक्ट्रिक फील्ड का क्यू ई। तो जो जी इफेक्टिव है वो जी इफेक्टिव क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा mg plus Q E by mass. तो यहाँ पे केवल इतना सा चेंज करना है, U square sine two theta G plus Q E by M, बस जी की जगह जी इफेक्टिव डालना है। जी इफेक्टिव मतलब क्या है, नेट फोर्स जो वाई डायरेक्शन में लग रहा है उसमें मास का डिवीजन कर दो। तो अपना ऑप्शन क्या हो जाएगा इस केस में, अपना ऑप्शन हो जाएगा सेकंड ऑप्शन। कोई कंफ्यूजन इसमें?
फिर इसके बाद आते हैं अपन थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन में होलो स्फीयर का चार्ज आपको दिया हुआ है, एक बार इसको नोट करें। अब होलो यूनिफॉर्मली चार्ज स्फीयर जिसका रेडियस are है, पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो सेंटर और पोटेंशियल डिफरेंस सरफेस और जो पॉइंट इसमें थ्री आर डिस्टेंस पे उसका पोटेंशियल डिफरेंस दिया हुआ है। तो इसकी रेडियस are है, थ्री आर इसकी सेपरेशन है पॉइंट का। तो देखो इन दोनों पॉइंट्स का पोटेंशियल डिफरेंस कितना दिया हुआ आपको, वी दिया हुआ है, मतलब कि ये ए पॉइंट और ये बी पॉइंट, तो ए इसको बोल देते हैं, चलो सरफेस को, और इसको बी पॉइंट बोल देते हैं। तो वी ए कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा K Q by R surface पे है इसलिए वी बी कितना हो जाएगा K Q by three R. फिर इन दोनों का difference V A minus V B कितना हो जाएगा K Q by R minus K Q by three R, यानी कि इसको वी बोला है तो कितना हो जाएगा two by three K Q by R हो गया। अब वी हो जाएगा two by three K Q by R. अब इसके बाद अपन यहाँ पे थ्री are पे पोटेंशियल बता, अपन को इलेक्ट्रिक फील्ड बताना है, कौन से पॉइंट पे बताना है, वही बी पॉइंट पे बताना है। तो ये क्या हो जाएगा K Q by R square. अब इसको अपन ऐसा करते हैं के क्यू बाई are और एक इसको आर ऐसे लिख देते हैं। के क्यू बाई are को अपन क्या लिख सकते हैं थ्री बाई टू we, तो कितना हो जाएगा three V upon two R. तो ये बी पॉइंट पे वैल्यू कितना हो जाएगा ये अपने पास, देखो पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो के क्यू बाई are और K Q by three R, इसको अपन ने क्या बोला है आपको थ्री are का, अच्छा सॉरी फील्ड बताना, थ्री आर स्क्वायर हो जाएगा ना यहाँ पे, तो ये हो जाएगा नाइन are इधर आ जाएगा, तो नाइन भी तो लिखना है साथ में, ओके, तो नाइन बाई एटीन आ जाएगा ना, तो ये आ जाएगा V by six R, okay. तो वी बाई सिक्स आर अपना पहला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, इसमें कोई कंफ्यूजन, ठीक है। फिर इसके बाद आते हैं आप हमारे अगले फोर्थ क्वेश्चन पे, एक बार नोट करें बेटा यहाँ तक। फोर्थ क्वेश्चन में देखो आपको छह चार्ज दिए हुए हैं जिनके मैग्नीट्यूड इस तरह से, अ, छह चार्ज हैं जिनके मैग्नीट्यूड प्लस क्यू, प्लस क्यू और माइनस क्यू है। तो इस तरह से यहाँ पे एक कोने पे इनको रखा गया है। आपको इसकी साइड लेंथ जो है वो ए है, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी बतानी है। सबसे पहले तो आप देखो कि जो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी अपन कैलकुलेट कैसे करेंगे सिस्टम में, you net कितना है अपने पास। सबसे पहले तो ऐसे पेयर देखो जिनकी बीच की डिस्टेंस एल है, ऐसे कितने पेयर बनेंगे, छह पेयर बनेंगे, और उन सब में हर पेयर में देखो चाहे ये वाला पेयर चाहे ये वाला चाहे ये वाला, हम सब में चार्ज अपोजिट नेचर के है ना, तो एक प्लस क्यू और एक माइनस क्यू, और डिस्टेंस कितनी है ए। ऐसे छह पेयर बनेंगे, ठीक है, प्लस अब ऐसे कितने पेयर बनेंगे जिसमें अल्टरनेट चार्जेस के, तो ये वाला, ये वाले, ये वाले, इनके बीच की डिस्टेंस कितनी रहेगी, रूट थ्री ए। देखो ये अगर डिस्टेंस ए है तो ये होती है रूट थ्री ए। ऐसे तीनों पेयर, तो ये और तीन पेयर कौन से बन जाएँगे, ये वाले। इन छह पेयर में कौन कौन से जोड़े बन रहे हैं, plus Q plus Q plus Q plus Q plus Q plus Q, या minus Q minus Q minus Q minus Q और माइनस क्यू माइनस क्यू। तो ऐसे छह जोड़े ये भी बनेंगे ना, K plus Q plus Q upon root three A, या तो आप ऐसे लिख दो कि तीन तो ये लिख दो प्लस क्यू प्लस क्यू वाले, और तीन वो लिख दो K minus Q minus Q upon A, ठीक है। फिर उसके बाद अपने बनेंगे ये वाले जोड़े, कौन से वाले, देखो इधर ध्यान से देखना, एक तो ये, एक ये, एक ये, है ना। तो ये तीन जोड़े बनेंगे जिसमें डिस्टेंस कितना है चार्जेस के बीच का, टू ए। तो ऐसे बनेंगे तीन जोड़े के। अब इसमें चार्ज का नेचर क्या है, देखो अपोजिट है ना, तो K plus Q minus Q upon two A. तो अब देखो ये कितना हो जाएगा टोटल एनर्जी। अब देखो के क्यू स्क्वायर अपॉन ए तो सब में आना ही है ना, ये आ जाएगा सिक्स, ये आ जाएगा तीन, इसमें भी रूट तीन आएगा यहाँ पे, है ना। तो, तो कितना आएगा तीन तीन छह, लेकिन ये वाला तो माइनस में आएगा ना, minus six plus six by root तीन, ये क्या आएगा, ये माइनस में आएगा थ्री बाई टू। तो अब देखो कितना हो रहा है यहाँ पे, अपन इसको सोल्व करेंगे तो ये हो जाएगा K Q square upon A six by root तीन, यानी कि रूट तीन तो ये आ जाएगा, और ये आ जाएगा फिफ्टीन बाई टू, ठीक है। तो इसको ऐसा करते हैं अपन Q square upon four pi epsilon naught A, six को लिखो three root two, three root two minus fifteen by two, फिर इसको अब चार को अंदर लेके जाओगे तो ये कितना हो जाएगा Q square four pi epsilon naught A, pi epsilon naught A हो जाएगा यहाँ। तो इसको जब आप आगे लिखोगे तो Q square upon pi epsilon naught A, और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा देखो मैंने यहाँ मिस्टेक कर दी ना, सॉरी, ये हो जाएगा टू रूट थ्री, क्योंकि टू इंटू थ्री सिक्स होता है ना। अब इस चार को अंदर लेके आओगे तो root three by two minus fifteen by eight, तो root three by two minus fifteen by eight, ये मेरा फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे बन जाएगा। तो फोर्थ ऑप्शन बन रहा है इसका, कोई कंफ्यूजन इसमें? तो इस क्वेश्चन में अपना फोर्थ ऑप्शन बन रहा है, ये क्वेश्चन नंबर था अपना फोर्थ। ओके, तो एक बार लिखें इसको। फिर उसका आते हैं अब हमारे अगले क्वेश्चन फिफ्थ पे। फिफ्थ में देखो आपको electrostatic potential V as a function of x in metre given है, force on charge minus two coulomb placed at one. तो देखो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, minus of d V by d x i cap, यही होता है पूरा एक्स में ये फंक्शन। तो, तो फाइव एक्स स्क्वायर का टू एक्स, एक्स का वन, नाइन का जीरो, तो कितना हो जाएगा माइनस में टेन एक्स प्लस टेन, ये तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू हो जाएगी। अब अपन को एक्स की वैल्यू कितनी रखनी है, वन रखना है ना, तो ये माइनस साइन भी लग रहा है, तो ई कितना हो जाएगा इस केस में, ई हो जाएगा माइनस में ट्वेंटी। अब अपन को फोर्स की वैल्यू बताना है, तो फोर्स ट्वेंटी आई के है ना। अब फोर्स क्या होता है, फोर्स होता है क्यू इंटू ई, तो क्यू कितना दिया है माइनस टू कूलम, ई कितना दिया है माइनस ट्वेंटी आई के, तो फोर्स कितना हो जाएगा फोर्टी आई न्यूटन। तो फोर्स की वैल्यू जाएगी फोर्टी आई न्यूटन। पांचवे का आंसर क्या हो जाएगा फोर्थ। ओके, फिर इसका आते हैं सिक्स क्वेश्चन पे, एक बार नोट करें यहाँ तक। अब यहाँ पे अपन को एक अब यहाँ पे अपन को एक सिक्स क्वेश्चन में एक स्फेयर गिवन है, ये स्फेयर का टोटल चार्ज जो है वो जीरो है। तो अब यहाँ पे एक पॉइंट चार्ज को अपन ने यहाँ पे रख दिया सेंटर से थोड़ा सा दूर, ठीक है। तो न्यूट्रल स्फेयर, अ, है, उसके अंदर पॉजिटिव चार्ज को रखा गया है जिसका सेंटर सी पे है। An external uniform electric field is applied. तो उसके बाद अगर एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अपन अप्लाई कर देंगे तो अप्लाइड करने के बाद इसमें जो है फोर्सेस किस तरह से लगेंगे, है ना। तो फोर्सेस कैसे लगेंगे वो देखना आप यहाँ पे। Force on Q due to E zero. देखो इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण फोर्स जो है वो इस पर जीरो है, ऐसा ही क्वेश्चन बोलना चाह रहा है। तो अपन को पता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो हर चार्ज पे फोर्स लगाता है, है ना, तो इस पे फोर्स जीरो तो नहीं लगेगा। तो बच्चों यहाँ पे हम बात करते हैं, एक पॉजिटिव चार्ज क्यू को यहाँ पे रखा गया है और आपको इसमें, अ, पूछा है कि कौन सा स्टेटमेंट सही होगा। ये एक न्यूट्रल स्फेयर है, तो न्यूट्रल स्फेयर में इस तरह से चार्ज क्यू को हमने यहाँ रख दिया। तो देखो इसमें चार्ज का जब इंडक्शन होगा तो इंडक्शन कैसे होगा, इंडक्शन की वजह से यहाँ पर अंदर की तरफ जो है वो माइनस क्यू डेवलप हो जाएगा, लेकिन नॉन यूनिफॉर्मली डेवलप होगा। तो ये माइनस क्यू क्या करेगा, इस क्यू को अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। साथ में ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो भी फोर्स लगाएगा, तो फोर्स ऑन कैपिटल क्यू दो लगेंगे, force by electric field and force by induced. तो ध्यान रखना इसमें नेट फोर्स जीरो नहीं होगा, क्योंकि इसमें ना वो सेंटर पे नहीं ना, तो ये जो नेगेटिव चार्ज है उसको अट्रैक्ट करेगा अपनी तरफ, क्योंकि नॉन यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन होगा। तो इस पे ये जो नेट फोर्स है वो जीरो नहीं होगा, साथ में ये वाला फोर्स भी जीरो नहीं होगा, ठीक है। तो क्यू पे ई की वजह से फोर्स जीरो नहीं, टोटल फोर्स जीरो नहीं, टोटल फोर्स जो है वो पूरे सिस्टम पे, सिस्टम किसको, कंडक्टिंग शेल और क्यू को अगर सिस्टम माने तो उसमें नेट फोर्स जीरो आएगा क्या, नहीं। क्यों? क्योंकि नेट फोर्स अगर अपन सिस्टम की बात करें तो सिस्टम पे तो ओवरऑल चार्ज कितना है, देखो यहाँ जितना प्लस आया, माइनस आ रहा अंदर, उतना अंदर प्लस भी आएगा, है ना, इस तरह से। तो ओवरऑल क्यू नेट हमको लिखना पड़ेगा, और क्यू नेट में सिस्टम का चार्ज क्यू तो काउंट हो गए सही ना, तो सिस्टम पे नेट फोर्स इतना आएगा। लेकिन जो न्यूट्रल, अ, स्फेयर है, है ना, उस पे शेल पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से कोई फोर्स नहीं आएगा क्योंकि शेल न्यूट्रल है। तो अपना फोर्थ ऑप्शन जो है वो यहाँ पे सही है। ओके, फिर इसका आते हैं अपन, अ, सेवंथ क्वेश्चन पे।
सेवन क्वेश्चन में आपको दो डायपोल दिए गए हैं और डायपोल में आपको डिस्टेंस जो है वो आर है, तो इनके मध्य बीच की पोटेंशियल एनर्जी आपको बतानी है। हमें देखो पता है कि डायपोल की वजह से इसके अगर मैं कंपोनेंट करूंगा तो कंपोनेंट क्या हो जाएगा, पी कॉस थीटा, और एक कंपोनेंट क्या हो जाएगा, पी साइन थीटा। ठीक है, अब ये पी कॉस थीटा का इलेक्ट्रिक फील्ड तो इधर ही आएगा, लेकिन जो दूसरा पी साइन थीटा उसका फील्ड तो ऐसा आएगा ना। तो ध्यान रखो डायपोल की एनर्जी हम कैसे लिखेंगे फिर, minus of P one into E, ये जो ई वाला है ई वन, ये ई, अ, इसको एक्स कर दो और इसको वाई कर दो, चलो तो ई एक्स की वजह से आएगी, साथ में माइनस साइन क्योंकि दोनों के बीच का एंगल जीरो है, तो minus P one E X, E one क्या रहेगा, K P two cos theta into two upon R cube, तो ये कितना हो जाएगा, minus of two K P one P two cos theta upon R cube, minus two K P one P two cos theta upon R cube. मेरा फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट, अ, बन जाएगा। कोई कंफ्यूजन इसमें? सॉरी फोर्थ नहीं, सेकेंड ऑप्शन टू आएगा ना, तो सेकेंड ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा, सेवंथ का सी। ओके, फिर उसके बाद आते हैं अपन एट्थ क्वेश्चन पे। एट्थ क्वेश्चन में एट्थ क्वेश्चन बोल रहे हैं कि दो आइसोलेटेड मेटेलिक सॉलिड स्फीयर जिनकी रेडियस are और टू आर है, इन पे चार्ज इस तरह से है कि, कि इन पे, uh, both have same charge density sigma, sphere are located far away from each other and connected by thin conducting wire, then the new charge density on bigger sphere. देखो जब आप कनेक्शन की बात कर रहे हो तो एक पे जब आपने इनको कनेक्शन करा होगा तो कनेक्शन के बाद दोनों के चार्जेस कुछ इस तरह से हो जाएंगे क्यू वन क्यू टू, ताकि दोनों का पोटेंशियल सेम हो जाए। तो आफ्टर कनेक्शन जब आपने कनेक्शन बनाया होगा तो कनेक्शन के बाद V one V two equal होने चाहिए, यानी कि K Q one upon R, K Q two upon two R. अब इसको डेंसिटी टर्म्स में लिखेंगे तो कितना लिखेंगे अपन, K sigma one four pi R square upon R, K sigma two four pi two R का स्क्वायर अपॉन टू are. तो देखो कितना आ जाएगा, sigma one equals to two twice of sigma two. ठीक है, ये तो अपने पास डेंसिटी आ जाएगी। अब यहाँ पर अपन ये बोल रहे हैं कि बड़े वाले पे डेंसिटी कितनी है। सबसे पहले इसमें अगर अपन चार्ज इक्वेशन लगाएंगे तो चार्ज इक्वेशन क्या कहती है, चार्ज इक्वेशन ये कहती है कि Q, ये बोल रहे हैं कि इन दोनों की इनिशियल डेंसिटी सिग्मा थी, तो Q1, इसको Q1 Q2 dash कर देते हैं ना बाद वाले को, तो ये sigma two dash sigma one dash ये। अब चार्ज कंजर्व, चार्ज तो कंजर्व रहेगा ना, तो Q1 plus Q2 Q1 dash plus Q2 dash, Q1 कितना है, Q1 हो जाएगा इस केस में सिग्मा फोर पाई आर स्क्वायर, ये हो जाएगा sigma four pi two R square. फिर सिग्मा वन क्या हो जाएगा, सिग्मा वन को twice of sigma two dash लिख सकता हूं मैं, फोर पाई आर स्क्वायर, और ये हो जाएगा sigma two dash four pi two R का स्क्वायर। तो देखो यहाँ पे सिग्मा आ जाएगा, यहाँ पे फोर सिग्मा आ जाएगा, यहाँ पे twice of sigma two dash आ जाएगा, और यहाँ पे four times of sigma two dash आ जाएगा। तो अल्टीमेटली कितना बन रहा है, five sigma upon six sigma two dash. तो फाइव सिग्मा अपॉन सिक्स मेरा पहला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो रहा है। ओके बेटा, तो एनर्जी कंजर्वेशन कंसेप्ट यूज करना है, एक तो अपन को फाइनल पोटेंशियल सेम करना है और दूसरा अपन को चार्ज कंजर्वेशन कंसेप्ट यूज करना है। आते हैं हम अगले नाइन्थ क्वेश्चन पे। नाइन्थ क्वेश्चन की बात करेंगे। नाइन्थ क्वेश्चन में आपको यहाँ पर इन पॉइंट्स पे पोटेंशियल बताना है। एक डायपोल जिसका ये पॉइंट ए यहाँ वाला पॉइंट है ये, तो ये, ये अपन को यहाँ पे इस तरह से पॉइंट दिया हुआ है और ये डायपोल जो है वो इस तरह से रखा हुआ है। तो देखो डायपोल के लिए आपको है ना, अब इस डायपोल में आपको नेट पोटेंशियल बताना है पॉइंट ए पे lying on the surface of sphere. अब पोटेंशियल कैसे बताएंगे अपन, जो ए का पोटेंशियल होगा वो एक्चुअली सेंटर के पोटेंशियल के बराबर होगा ना, है ना। तो सी और ये ए इस तरह का पॉइंट है ये, तो ए का पोटेंशियल सी सरफेस के सेंटर के पोटेंशियल के बराबर होगा। तो इस केस में क्या हो जाएगा, V by P. अब सेंटर पोटेंशियल किसकी वजह से आएगा, तो V by P और V by induced charge. अब डायपोल कैसे कितना आएगा, K P upon R dash square और इंड्यूस की वजह से जीरो, के पी आर डैश कितना आएगा इसमें, आर, देखो ये एंगल 90 है ना, तो इसको आर डैश बोलता हूं, तो आर डैश का कॉस थीटा कंपोनेंट are होता है, तो आर डैश क्या हो जाएगा, आर अपॉन कॉस थीटा, तो ये हो जाएगा K P cos square theta upon R square, second option. Okay, तो यहाँ पे अपना ये क्वेश्चन भी बन जाता है नाइन्थ क्वेश्चन। इसका आगे हम बढ़ते हैं अगले टेंथ क्वेश्चन पे, एक बार इसको नोट करें।
अब देखो यहाँ पे एक बेसिक कंसेप्ट क्या है कि आपको दो uniformly charge non conducting hemispherical shell given है और शेल जो है वो इस तरह से है कि इनकी यूनिफॉर्म चार्ज डेंसिटी सिग्मा है, लेकिन ये शेल जो है वो आपस में जुड़े हुए नहीं है। तो देखो यहाँ पे अब देखो दो स्फेरिकल शेल आपको गिवन है इस तरह से, है ना, इनको अपन ने इस तरह से रखा हुआ है पास में, लेकिन इनको अपन ने आपस में ऐसे जोड़ा नहीं है, ये खाली बस ऐसे टच में है बस, है ना। फिर अपन ने क्या करा, इनके बीच में एक दूसरा आर बाई टू रेडियस का एक और शेल रख दिया। इसकी रेडियस कितनी है आर बाई टू और इसकी कितनी है आर। अब इसमें दोनों पे डेंसिटी कितनी है प्लस सिग्मा इस पे भी और प्लस सिग्मा इस वाले पे भी। तो सिग्मा डेंसिटी की वजह से ये शेल क्या होना चाहेंगे, रिपेल होना चाहेंगे। तो इस वाले को हमें माइनस डेंसिटी देनी पड़ेगी ना, ताकि ये इन दोनों को अट्रैक्ट करके रखे। तो अब केवल इस एक हेमिस्फेरिकल शेल का इक्विलिब्रियम हमें देखना है। देखो इस पे कौन सी डेंसिटी है, सिग्मा। अब देखो यहाँ पे इक्विलिब्रियम कैसे देखोगे कि जो नेट फोर्स है इस पे, वो नेट फोर्स क्या होना चाहिए, जीरो। अब नेट फोर्स जीरो कैसे होगा भाई, इस पे जो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर जो लग रहा है, जो भाई एक मान लो एक पूरा स्फीयर माने तो इस पे इलेक्ट्रिक फील्ड का प्रेशर लगेगा ना ऐसे, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का प्रेशर जो है इस पे बाहर की तरफ एक नेट फोर्स डेवलप कर देगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड के फोर्स को जो दूसरे स्फीयर ने लगाया होगा, है ना, बाय अदर, और जो इलेक्ट्रिक फील्ड का फोर्स इनर स्फीयर लगाएगा वो आपस में कैंसिल होने चाहिए। अब इलेक्ट्रिक फील्ड का फोर्स अदर स्फीयर कितना लगाएगा, sigma square upon two epsilon naught, electrostatic pressure होता है खुद के चार्ज की वजह से, है ना, मतलब इसको एक पूरा स्फीयर माने तो हर पॉइंट पे इतना इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर होता, उसकी वजह से इतना फोर्स आता, है ना, सिंपल इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर और क्रॉस सेक्शन एरिया को मल्टीप्लाई करते हैं इसमें। फिर उसके बाद अपन बात करें कि इसमें कितना आएगा, तो ये आ जाएगा अपने पास। अब इसमें जो दूसरा प्रेशर आएगा वो कौन सा आएगा अपने पास, सिग्मा, इसका जो आधे पार्ट का चार्ज है वो sigma into pi r square इस केस में, और साथ में उसका इलेक्ट्रिक फील्ड जो आएगा वो कितना आएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगा मेरे पास K Q in upon R square. तो के क्यू इन कितना हो जाएगा, अब देखो इसमें पहले तो थोड़ा सा कुछ कैंसिलेशन कर देते हैं, सिग्मा से सिग्मा काट देते हैं, है ना, तो sigma upon two epsilon naught equals to K को लिखेंगे one upon four pi epsilon naught R square, Q in को लिखेंगे सिग्मा माइनस में आएगा, ये तो हमें पता ही था ना, तो अपन खाली वैल्यू की बात कर रहे हैं फिर अब, है ना।
Sigma four pi R by two का स्क्वायर। तो ये कितना बन जाएगा अपने पास, ये हो जाएगा pi r square by four, ये तो पूरा कट जाएगा। तो अब इसको सॉल्व करोगे आप तो आपके पास देखो क्या क्या बचेगा यहाँ पे, sigma upon two epsilon naught, ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught R square, और ऊपर क्या बचेगा, फोर से फोर खत्म, सिग्मा पाई आर स्क्वायर। तो देखो पाई आर स्क्वायर से पाई आर स्क्वायर खत्म है ना, ये सिग्मा वन मान लेते हैं इसको, है ना, सिग्मा वन। तो कितना हो जाएगा, एप्सिलॉन नॉट से एप्सिलॉन नॉट खत्म, ये आ जाएगा sigma is twice of sigma, और हमें पता है नेगेटिव तो आना ही था, तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका आंसर बन जाएगा। ओके बेटा, मतलब इस पे जितना सेल्फ इस दूसरे स्फीयर ने बाहर की तरफ रिपल्जन किया होगा उतना ही अंदर वाले स्फीयर इस पे अट्रैक्शन करना चाहिए। तो इनर की वजह से फोर्स इधर आना चाहिए और जो अदर है उसका फोर्स बाहर की तरफ आना चाहिए। दोनों आपस में अगर कैंसिल होंगे तो नेट फोर्स जीरो हो जाए, जो स्फीयर वो बैलेंस में रहेंगे। ठीक है, नोट करें इसको। उसके बाद ग्यारहवें क्वेश्चन की बात करते हैं। तो ग्यारहवें क्वेश्चन में सॉलिड मेटल स्फीयर है जिसका चार्ज थ्री क्यू है, कंडक्टिंग स्फेरिकल शेल जिसका चार्ज माइनस थ्री क्यू है, is concentric with sphere of radius a and shell is, और शेल की रेडियस है वो ए से ज्यादा है। ठीक है, तो आपको बताना है कि जो बीच का पॉइंट है उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा। तो देखो यहाँ पे, यहाँ पे बी रेडियस का तो एक शेल है अपने पास और ए रेडियस का ये दूसरा है। अब इसमें मेटलिक स्फीयर जिसका चार्ज थ्री क्यू है, एक शेल है जिसका चार्ज माइनस क्यू है, और आपको बीच के पॉइंट पे फील्ड बताना। तो बीच के पॉइंट पे फील्ड जो है वो किसकी वजह से आता है, इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो बीच के पॉइंट पे केवल अंदर की वजह से आएगा, तो K three Q upon R square. ठीक है, केवल अंदर वाले चार्ज के साथ आएगा, तो अपना यहाँ सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर उसके बाद आते हैं अपन ट्वेल्थ क्वेश्चन पे। ट्वेल्थ क्वेश्चन पे आते हैं, एक बार नोट करें इसे। भाई जो अंदर वाला पॉइंट है ना ये, इस पे बाहर वाला स्फीयर कभी फील्ड प्रोड्यूस करेगा नहीं, क्योंकि वो शेल है, शेल के अंदर खुद का फील्ड जीरो होता है, तो केवल ये इसका फील्ड आएगा जो इसके आउटर बनेगा, ऐसे ऐसे, है ना। अगला आता है ट्वेल्थ। ट्वेल्थ में आपको बोला है कि एक under the influence of Coulomb force of charge plus Q, a charge minus Q is revolving around it in elliptical path. यहाँ पे एक प्लस क्यू रखा हुआ है और एक एलिप्टिकल पाथ में माइनस क्यू चार्ज मूव कर रहा है, तो आपको बताना है कि क्या चीज इसमें कांस्टेंट है। तो देखो इस चार्ज पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड का फोर्स है वो हमेशा प्लस क्यू से निकलेगा। तो एंगुलर मोमेंटम जो है वो किसके अबाउट कंजर्व रहेगा, एंगुलर मोमेंटम प्लस क्यू के अबाउट कंजर्व रहेगा क्योंकि टॉर्क ऑफ फोर्स जीरो आएगा, इसलिए एंगुलर मोमेंटम कंजर्व रहेगा। ठीक है, तो यहाँ एंगुलर मोमेंटम कंजर्व रहेगा। ओके, तो ये अपना ट्वेल्थ क्वेश्चन हो गया। रे लीनियर मोमेंटम जो है वो हमेशा चेंज होगा क्योंकि यहाँ पे फोर्स लग रहा है, इसलिए एंगुलर वेलोसिटी चेंज होगी क्योंकि लीनियर जो एंगुलर मोमेंटम कंजर्व है, एंगुलर मोमेंटम में क्या चीज होती है, एम वी आर, है ना। अब यहाँ इसको मैं तो एम आई ओमेगा से लिखूं तो M R square into omega. अब मोमेंट ऑफ इनर्शिया चेंज हो रहा है क्योंकि आर चेंज हो रहा है तो ओमेगा भी चेंज होना ही पड़ेगा। तो एंगुलर वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है, लीनियर वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है, लीनियर मोमेंटम भी कांस्टेंट नहीं है, केवल एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट है। ओके, अगले पे आते हैं थर्टीन पे। थर्टीन में few electric field line of system of two charges Q1 Q2 fixed at two different points on the x axis are shown in figure. These lines suggest that. अब ये लाइन क्या सजेस्ट करती हो देखना कि देखो जो चार्ज पे लाइन एंड होती है वो नेगेटिव होता है, तो Q2 क्या है, नेगेटिव। Q1 क्या है, जिससे लाइन बाहर निकलती है वो पॉजिटिव होता है, तो Q1 positive. जिससे ज्यादा लाइन बाहर निकल रही है इसका मतलब वो ज्यादा बड़ा चार्ज है वैल्यू वाइज। इस पे देखो कितनी लाइन है, पांच दो सात, तो इस पे सात फ्लक्स है। इसका कितना फ्लक्स है, तीन तीन छह चार दस, इसका दस फ्लक्स है, तो इसका मतलब Q1 charge magnitude wise Q2 से बड़ा है। ठीक है, अब यहाँ पे Q1 charge अगर बड़ा है तो इसको ऐसे समझना कि एक बड़ा चार्ज यहाँ है और एक छोटा माइनस का चार्ज यहाँ है, तो बीच में तो कभी फील्ड जीरो होगा ही नहीं क्योंकि दोनों के फील्ड सपोर्ट करेंगे, है ना। इधर कभी भी फील्ड जीरो नहीं होगा क्योंकि हमेशा Q के लेफ्ट साइड में Q बड़ा है ना, ये बड़ी वैल्यू का चार्ज है, तो इसका मतलब यहाँ पे लेफ्ट में हमेशा इसी का फील्ड डोमिनेट करेगा प्लस Q का। लेकिन माइनस क्यू के पास इधर राइट साइड में कहीं ना कहीं फील्ड जीरो हो सकता है क्योंकि माइनस क्यू छोटा चार्ज है तो डिस्टेंस भी कम है, ये अट्रैक्शन फील्ड लगाएगा वो रिपल्जन फील्ड लगाएगा, तो माइनस क्यू के राइट साइड है ना, तो at finite distance to the left, left बोला इसलिए गलत है, Q2 के राइट साइड में जो है ना वो जीरो होगा फील्ड, लेफ्ट में नहीं होगा। और Q1 के लेफ्ट में फाइनाइट डिस्टेंस पे जीरो होगा, नहीं ये भी गलत है, Q1 का भी राइट और Q2 का भी राइट है ना, वहां फील्ड जीरो होगा, तो ये अपना फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो गया। फिर उसके बाद आता है इसमें 14 पे, 14 में wire of resistance R is stretched such that its length become 3 times. अब वायर आर को आपने लेंथ को 3 टाइम्स करा तो आर डैश कितना हो जाएगा, एन स्क्वायर आर, 3 का स्क्वायर आर यानी कि नाइन are.
फिर आपने इसको चार पार्ट्स में कट किया तो एक पार्ट का रेजिस्टेंस are dash कितना आ जाएगा, नाइन आर बाई फोर। फिर आपने इनको पैरेलल में कनेक्ट कर दिया तो पैरेलल में नाइन आर बाई फोर को पैरेलल में कनेक्ट करोगे, ऐसे चार टुकड़े हैं तो आर इफेक्टिव कितना आ जाएगा पैरेलल का, nine R by sixteen, third option. तो ये अपना फोर्टीन का थर्ड ऑप्शन आ रहा है। ओके, फिर उसके बाद अपन बात करते हैं नेक्स्ट फिफ्टीन की। फिफ्टीन में देखो आपको एक क्वेश्चन में एक वायर के लिए डेंसिटी गिवन है जे बराबर जे नॉट आर, और आपको इसमें आर नॉट से आर वन तक और आर वन से आर तक अगर करंट सेम है तो आर वन की वैल्यू बतानी है ना। तो देखो यहाँ पे आ, पहले तो आप किसी भी एरिया की डी आई करंट कैसे निकालोगे, density J naught into R two pi R dot D R, क्योंकि आप यहाँ पे एक छोटा सा एरिया इस तरह से मानोगे ना, इस तरह से एरिया मानोगे एक, तो ये डी आर हो जाएगा। तो अब इसमें करंट आप कैसे निकालोगे, जीरो से आई, जीरो से आर वन, तो ये हो जाएगा I J naught two pi R one cube by three. तो इसको तो I one बोल देते हैं, आई टू क्या हो जाएगा, आई टू हो जाएगा J naught two pi R cube minus R one cube by three. ये कौन सी करंट है, आर वन से लेकर के आर तक की, है ना। तो अब इस करंट को जब अपन यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो ये बोल रहे हैं कि I one I to बराबर होनी चाहिए। I one I to बराबर होने का मतलब है कि R one cube R cube minus R one cube बराबर होना चाहिए, यानी कि twice of R one cube बराबर आर क्यूब, यानी कि R cube by one by three R two की पावर वन बाई थ्री, तो आर अपॉन टू की power one by three, third option. ठीक है, ये अपना फिफ्टींथ का थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। मतलब यहाँ पे जीरो से आर वन तक की करंट और आर वन से आर तक की करंट को इक्वल करना है, तो इन दोनों पैरामीटर को इक्वल कर दो। ओके, फिर उसका आता है सिक्सटीन क्वेश्चन। सिक्सटीन क्वेश्चन में देखो करंट जो है वो फाइव ओम में यहाँ पे सेल का जो वोल्टेज आपको गिवन हो कितना गिवन है, सिक्स वोल्ट और सिक्स ओम, तो ये सिक्स वोल्ट सिक्स ओम आपको दिया हुआ है। अब इस केस में देखो करंट फाइव ओम से जीरो है तो करंट फ्लोन थ्रू सेल बताना है। तो देखो पांच ओम में अगर करंट जीरो है तो इसका मतलब बैलेंस्ड व्हीटस्टोन है। बैलेंस्ड व्हीटस्टोन का मतलब क्या है, आमने सामने का मल्टीपल सेम होता है, तो four into X two into eight, मतलब कि एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी अपने पास, चार। अब एक्स की वैल्यू चार आते ही ये हो जाएगा चार और आठ, और ये ये हो जाएगा अपने पास छः, तो बारह और छः किसमें आएँगे, पैरेलल में, तो अपना सेल बन जाएगा छः छः, फिर ये कौन सा हो जाएगा बारह पैरेलल छः, तो छः अपॉन छः प्लस बारह छंग बहत्तर अपॉन बारह और ये छः, तो कितना हो जाएगा बेटा ये चार छः बटा दस पॉइंट सिक्स, पॉइंट सिक्स आ जाएगा। ओके, इसमें कोई कंफ्यूजन बच्चों? आपको यहाँ पे एक सर्किट गिवन है, ये टेन वोल्ट का सेल है। अब आपको इसमें बताना है पोटेंशियल we x और वी वाई के लिए क्या होगा। तो देखो एक एम्पेयर करंट इधर से आके तो इधर चली गई, तो बची हुई दो एम्पेयर इधर जानी है ना, तो दो एम्पेयर करंट इधर जाएगी। अब एक्स से देखो ये प्लस माइनस, इसका प्लस माइनस ऐसे, तो अब इस पे कितना ड्रॉप हो जाएगा, चार वोल्ट का ड्रॉप तो इस पर आ जाएगा। तो यहाँ देखना, केवल इस ब्रांच को ऑब्जर्व करना बस, एक्स और ये वाई, ठीक है। तो एक्स और वाई की अगर मैं बात करूं तो यहाँ दस वोल्ट है, तो जो भी ये वोल्टेज होगा उसमें दस वोल्ट तो ये बैटरी बढ़ा देगी, तो प्लस टेन तो ये हो जाएगा, चार वोल्ट इस पर आ रहा है तो प्लस चार और ये हो जाएगा। तो मेरे पास जो टोटल वोल्टेज बढ़ेगा वो, सॉरी माइनस चार है ना, प्लस से माइनस आ रहे हैं तो माइनस चार करना पड़ेगा। तो यहाँ तो ये हो गया प्लस चार की वजह से यहाँ माइनस चार इधर नीचे जाएँगे तब हो जाएगा, तो छह वोल्ट बचेगा। तो छह वोल्ट यहाँ मेरा आंसर आ जाएगा, तो मेरा आंसर आ जाएगा इसका first option six volt. Okay, लेकिन सिक्स वोल्ट तो यहाँ वाई का पोटेंशियल है ना हाई पे, हमसे पूछा है V X minus V Y, तो we x देखो we x जो है उसको अगर मैं जीरो मानूं, इसको वापस देखना ऐसे, यहाँ अगर मैं x का पोटेंशियल जीरो मान लेता हूँ तो ये बैटरी क्या करेगी, दस वोल्ट का डिफरेंस क्रिएट करे तो यहाँ दस आएगा। इस पे चार वोल्ट का ड्रॉप हुआ है ना, तो चार वोल्ट वापस कम कर दो क्योंकि अपन प्लस से माइनस की तरफ जा रहे हैं, तो यहाँ छह वोल्ट बचेगा। तो ये y का पोटेंशियल हो गया ये तो, तो Vx minus V Y कितना हो जाएगा, जीरो माइनस छह यानी कि माइनस छह वोल्ट। थर्ड ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आते हैं अपन एटीन्थ क्वेश्चन पे, है ना। ये सिंपल यहाँ पे इस ब्रांच को सॉल्व करना है। एटीन क्वेश्चन में देखना आपको V A minus V B पूछा है, तो देखो कभी भी इस ब्रांच में कोई करंट नहीं जाएगी, चाहे उस लूप में कितनी करंट हो, इस लूप में कितनी करंट हो, ये करंट इस लूप में कभी भी नहीं जाएगी। तो वी और वी बी में डिफरेंस क्या है, इसमें तो कोई डिफरेंस आएगा नहीं। तो ए का पोटेंशियल अगर मैं जीरो मान लूं तो बी का कितना हो जाएगा, चार वोल्ट। तो V A minus V B पूछा है ना, यानी कि जीरो माइनस चार यानी कि माइनस चार वोल्ट, एटीन्थ का फोर्थ ऑप्शन। उसके बाद आता है अपने पास नाइनटीन्थ क्वेश्चन। नाइनटीन क्वेश्चन में नाइनटीन क्वेश्चन में यहाँ पर देखो अपने को voltmeter reads terminal voltage of any cell by 1.54 volt, तो वैल्यू ऑफ आर बताना है। मतलब इन सेल में देखें अपन तो इनका जो इफेक्टिव सेल बनेगा वो 1.5 और आर बाई टू ऐसे बनेगा, 17 और 17 का इफेक्टिव बनेगा 17 बाई टू। तो अब यहाँ पे जो इफेक्टिव वोल्टेज आ रहा है सेल का वो कितना आ रहा है, 1.4 आ रहा है, मतलब V T equals to E minus I R है ना। और ये I R कितना हो जाएगा, वी टी जो है बेसिकली वो किसका ड्रॉप है, वो तो इस 17 बाई टू वाले का ड्रॉप है ना। तो इसको मैं ऐसे बोल सकता हूं कि V T equals to V R, V T कितना हो जाएगा 1.4, ये हो जाएगा E R upon R plus R by two. तो देखो 1.4, 1.5, आर की वैल्यू कितना है 17 by two, 17 R by two, 17 by two और आर बाई टू। तो 17 by two R by two तो ये खत्म हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा 1.4, 1.5, 17 अपॉन 17 प्लस आर, इसको उड़ा दो तो चौदह बटा पंद्रह, सत्रह अपॉन सत्रह प्लस आर, तो ये जाएगा चौदह इंटू सत्रह प्लस चौदह इंटू आर बराबर सत्रह इंटू पंद्रह। तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास, आर बराबर कितना हो जाएगा ये सत्रह डिवाइड बाय चौदह, तो ये हो जाएगा मेरा सेकंड ऑप्शन। ओके, तो सेवनटीन बाई फोर्टीन ये अपना आंसर आ जाएगा। उसका ट्वेंटी की बात करते हैं भाई, जो इसके इन दोनों को एक सेल मान के इसके अक्रॉस टर्मिनल वोल्टेज निकाल लो, उसी को ये वोल्ट मीटर रीड करेगा। पोटेंशियोमीटर वायर जो है इसकी लेंथ दे रखी है, वायर की लेंथ और वायर का रेजिस्टेंस दिया हुआ है, और एक सेल जो है वो ग्यारह वोल्ट का, उसको आपने कनेक्ट किया इधर, तो ग्यारह वोल्ट एक ओम इसका रेजिस्टेंस है, वायर की लेंथ और वायर का रेजिस्टेंस भी गिवन है। तो इस वायर पे कितना ड्रॉप आएगा, डेल्टा वी वायर कितना आ जाएगा भाई, ग्यारह वोल्ट है, उसको R upon R plus small R में डिवाइड कर दो, तो कितना आ जाएगा इसमें, ये आ जाएगा ग्यारह दस अपॉन दस प्लस एक, मतलब कि दस वोल्ट, तो दस वोल्ट तो आ जाएगा इसमें रेजिस्टेंस। फिर ये बोल रहे हैं कि आपने जब इससे एक सेल मेजर किया अननोन ईएमएफ का, तो सेल के ईएमएफ की बैलेंसिंग लेंथ कितनी आई है, ईएमएफ की बैलेंसिंग लेंथ आई है एक्स एल वन। फिर बाद में जब आपने उसको रेजिस्टेंस टेन ओम से शॉर्ट किया तो बाद में इसका internal resistance, terminal voltage measure होगा, तो ये रेजिस्टेंस कितना आ जाएगा अपने पास, देखो पहले केस में तो आपने एक सेल को मेजर किया था इस तरह से, दूसरे केस में आपने इसको एक रेजिस्टेंस से शॉर्ट किया, ठीक है। तो अब इसका वीटी मेजर होगा ना, वीटी क्या हो जाएगा, वीटी को मैं ऐसे लिख सकता हूं, पहले तो ईएमएफ मेजर होगा, दूसरे में वीटी मेजर होगा XL2। VT को कैसे लिखूंगा, E R upon R plus R is X L two. तो दोनों इक्वेशंस को अगर मैं डिवाइड करता हूं तो बाई वन डिवाइड बाई टू क्या हो जाएगा, R plus R upon R बराबर L one upon L two. अब आर कितना है, ten plus R ten, L one कितना था छः, और बाद में रिड्यूस कितना होती है, रिड्यूस बाई वन मीटर, ये वन मीटर है बेटा, तो रिड्यूस जो है वो एक मीटर से कम हो रही है, तो एक मीटर से अगर ये कम होती है तो इसका मतलब पाँच बचेगी, तो इसका मतलब मेरे पास क्या आ जाएगा, आर बराबर टू ओम। तो ये मेरे पास सेकंड ऑप्शन आ जाएगा ट्वेंटी में, ठीक है। फिर उसके बाद आते हैं अपन हमारे फर्स्ट क्वेश्चन पे, इंटीजर वाले पार्ट में, एक बार नोट करें यहाँ तक। इसके बाद आता अपना फर्स्ट क्वेश्चन, इस पे वायर ए बी में करंट पूछा है कि कितना है। तो देखो यहाँ पे इसका पोटेंशियल कितना आएगा, वन और टू है ना, तो बत्तीस को मैं डिवाइड करूंगा यहाँ पे वन और टू, ये दोनों पैरेलल में है ना, तो इनका इफेक्टिव वोल्टेज देखो ये भी इफेक्टिव रेजिस्टेंस टू बाई थ्री, इसका भी टू बाई थ्री, तो इस पे सोलह वोल्ट का ड्रॉप, इस पे भी सोलह वोल्ट का ड्रॉप। अब सोलह वोल्ट के से इसमें करंट कितनी आएगी, आठ मिली एम्पियर, इसमें कितनी आएगी, नहीं सोलह में एक है ना, तो सोलह में सोलह आ जाएगी, इधर कितनी आएगी आठ मिली एम्पियर, इधर आएगी आठ मिली एम्पियर और इधर आएगी सोलह मिली एम्पियर। तो देखो इधर थी सोलह, इधर है आठ, इधर है आठ, इधर है सोलह, तो मतलब ऊपर वाले सोलह में से आठ नीचे आया होगा ना, तो इसका मतलब इस वाली ब्रांच एबी में करंट कितनी है आठ मिली एम्पियर, आठ मिली एम्पियर यानी कि ये आ गया। तो सिंपल क्या करो, वोल्टेज डिवाइड करो, इस सेक्शन को मिलेगा सोलह, क्योंकि ये दोनों सेक्शन जो है वो इक्वल रेजिस्टेंस के और दोनों पैरेलल, ये दोनों रेजिस्टेंस पैरेलल और ये दोनों पैरेलल आपस में सीरीज, सीरीज में वोल्टेज बढ़ता है तो सोलह सोलह बांट दो, है ना। फिर उसके बाद करंट को डिवाइड कर दिया अपन ने। फिर उसके बाद आते हैं आप हमारे अगले क्वेश्चन पे। तो अगले क्वेश्चन में यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं।
सेकंड क्वेश्चन बोला है कि एन सेल को ज्वाइन किया है इन लूप में, all have same EMF E and resistance R except one connected in same polarity. सारों को सेम में कनेक्ट किया, एक को उल्टा कनेक्ट किया है ना, तो, तो यहाँ पे अब देखना, यहाँ पे एन सेल को अपन ने ज्वाइन किया हुआ है, तो ये, ये सेल तो कितने हैं, एन माइनस वन सेल तो ये है, सबका ईएमएफ ई और रेजिस्टेंस आर आर सबका है, एक सेल को बस अपन ने उल्टा कनेक्ट किया है। तो देखो इसमें करंट कितनी फ्लो होगी, करंट फ्लो हो जाएगी एन माइनस वन तो एक तरफ, एन माइनस वन की करंट एक तरफ और एक अकेली करंट एक तरफ, और टोटल रेजिस्टेंस इतना आ जाएगा। तो ये तो रही करंट। अब जो सेम वाले हैं उनका ईएमएफ क्या है, समान वालों पे V1, अ, जो है वो टर्मिनल वोल्टेज, तो V1 कितना हो जाएगा अपने पास, V1 हो जाएगा E माइनस I R, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा N minus two upon N E by R, तो ये हो जाएगा N minus two N E by R into R E. तो ये सॉल्व करने पे कितना आ जाएगा, आर से आर खत्म, ये हो जाएगा E N minus E N plus two E by N, तो ये तो हो जाएगा two by N V one की वैल्यू। इसी तरह से we to की वैल्यू क्या हो जाएगी, ई प्लस आई आर, तो ये हो जाएगा ई प्लस आई आर का मतलब E plus N minus two N E, यानी कि हो जाएगा E two N minus two upon N. तो यहाँ पे V one by V two का रेशियो पूछा है, तो V one by V two, V one कितना आया था टू बाई एन, और ये कितना आएगा two N minus two one by N, तो एन से एन खत्म, टू से टू खत्म, क्या आ जाएगा one upon N minus one. तो एन माइनस वन, अब एक्स की जगह क्या लिखा हुआ है, एक्स की जगह लिखा हुआ है वन, तो आपको एक्स की जगह वन लिखा है, तो आपको यहाँ पे फोर्टीन एक्स की वैल्यू बतानी है। फोर्टीन एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, फोर्टीन एक्स की वैल्यू हो जाएगी फोर्टीन, इसका मतलब फोर्टीन एक्स कितना हो जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा। ओके, तो अपना इसका ऑप्शन हो जाएगा फोर्टीन। उसके बाद अपना अगला क्वेश्चन आता है, थर्ड क्वेश्चन।
थर्ड क्वेश्चन में एक अननोन रेजिस्टेंस को बैलेंस्ड किया गया है एक मीटर वायर के मीटर ब्रिज पे, तो x और रेजिस्टेंस बॉक्स R है, यहाँ लेंथ जो है मान लिया बैलेंसिंग लेंथ L1 है और ये क्या हो जाएगी 100 माइनस एल वन। तो क्या इक्वेशन बनती है, x upon L बराबर R upon hundred minus L, यही होगा। फिर उसके बाद ये बोलते हैं कि अगर आप इनको आपस में इंटरचेंज कर देते हो तो ये जो बैलेंसिंग लेंथ है वो कितनी लेंथ से रिड्यूस होती है, ये रिड्यूस होती है बाई 20 सेंटीमीटर। तो 20 सेंटीमीटर से अगर रिड्यूस होगी तो ये लेंथ कितनी हो जाएगी, L minus twenty, और इधर कितनी हो जाएगी 100 माइनस एल प्लस ट्वेंटी इधर हो जाएगा, है ना। तो इधर कितना हो जाएगा अपने पास, पहली इक्वेशन क्या थी, x into hundred minus L R into L, ये तो पहली इक्वेशन। दूसरी क्या हो जाएगी, x into L minus twenty और ये हो जाएगा अपने पास r into one twenty minus L. तो x और r का रेशियो पूछा है, एक बार तो इसको काटते हैं अपन, तो देखो क्या आ जाएगा अपने पास, hundred L one twenty minus L, L square minus twenty L. तो एल स्क्वायर तो यहाँ भी आएगा ना, तो ये आ जाएगा बारह हजार minus two twenty L plus L square, L square minus twenty L. तो एल स्क्वायर से एल स्क्वायर खत्म, ये हो जाएगा दो सौ एल बराबर बारह हजार, तो ये खत्म। एल कितना आएगा सिक्सटी सेंटीमीटर। एल सिक्सटी सेंटीमीटर आते हैं, आपको एक्स और आर का रेशियो पूछा है, तो एक्स और आर का रेशियो क्या आएगा, L upon hundred minus L, यानी कि सिक्सटी बाई फोर्टी यानी कि डेढ़। और आपको टेन एन की वैल्यू बतानी है, टेन एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी पंद्रह, तो आपका यहाँ पे पंद्रह आंसर जो है वो बन जाएगा। उसका आते हैं अपन फोर्थ क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन में देखना, फोर्थ क्वेश्चन में आइसोलेटेड लार्ज कंडक्टिंग प्लेट है जिसका चार्ज हैविंग चार्ज Q और जिसका एरिया है A, तो Q इसका चार्ज है और एरिया A है। अब इसका अपन ने यूनिफॉर्म फील्ड में रख दिया, ठीक है। तो आपको बताना है कि डिफरेंस जो है, जो इनकी सरफेस पे चार्ज होगा उसकी वैल्यू का डिफरेंस जो है वो कितना है, है ना। तो देखो यहाँ पे अगर अपन ने कुछ ई चार्ज रखा होगा, ई तो फील्ड है, अब इसमें क्यू चार्ज में से मान लो इधर आया क्यू, इधर आया क्यू माइनस एक्स, एक्स और क्यू माइनस एक्स, तो इस पी पॉइंट पे नेट फील्ड कितना होना चाहिए जीरो, क्योंकि मेटल के अंदर है ना पॉइंट ये। तो एक्स की वजह से फील्ड कितना आएगा x upon two epsilon naught plus E, और इसको कौन बैलेंस करेगा Q minus X upon two epsilon naught. तो क्या हो जाएगा x plus E into two A epsilon naught Q minus X, तो कितना हो जाएगा ये टू एक्स बराबर Q minus E into two A epsilon naught. तो x क्या हो जाएगा, Q by two minus E A epsilon naught. तो इन दोनों सरफेस पे जो चार्ज आएगा, अब इधर x की वैल्यू ये है तो q माइनस एक्स की वैल्यू क्या होगी, तो इसका मतलब इन दोनों का डिफरेंस जब आप निकालोगे तो q माइनस एक्स और x का डिफरेंस क्या है, टू एक्स डिफरेंस होगा ना, तो टू एक्स की वैल्यू बतानी इसका मतलब। तो अब यहाँ पे डिफरेंस पूछा है ना, तो चलो डिफरेंस को लिखते हैं अपन। तो Q1, Q1 को अगर मैं x मानता हूं तो ये Q2 है ना, तो Q1 कितना हो जाएगा Q by two E epsilon naught. इसी तरह से Q2 कितना हो जाएगा Q माइनस एक्स, यानी कि हो जाएगा Q by two plus E epsilon naught. अब इन दोनों वैल्यू का डिफरेंस आपको बताना है E one Q one minus Q two का, तो कितना हो जाएगा, ये Q1 से Q2 कट जाएगा, twice of E A epsilon naught. तो n की जगह आ रहा है, इसका मतलब ये n की जगह आ रहा है two E A epsilon naught, A E epsilon naught, यहाँ पे एप्सिलॉन नॉट लिखा हुआ है ना, ठीक है। तो इस केस में अपना आंसर बन जाएगा, तो n की वैल्यू कितनी है टू, तो अपन को क्या पूछा है ट्वेंटी, n की वैल्यू कितनी हो जाएगी फोर्टी, तो अपना आंसर आ जाएगा इसका फोर्टी। कोई कंफ्यूजन इसमें? फिर इसके बाद लास्ट आता अपना क्वेश्चन, आपको एक आर रेडियस की रिंग दी गई है, उसके ऊपर आपको प्लस क्यू चार्ज दिया हुआ है और माइनस क्यू चार्ज सेंटर पर रखा है, आपको इसका डायपोल मोमेंट बताना है। सिंपल सा क्या करो बेटा, यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन है ना, तो इस चार्ज को सेंटर ऑफ चार्ज पे रख दो। सेंटर ऑफ चार्ज क्या होगा इसका, देखो इसका centre of charge, half ring का सेंटर ऑफ मास जहां होता है, कहाँ होता है, टू आर अपॉन पाई पे, वहीं पे प्लस क्यू आ जाएगा। तो डायपोल मोमेंट क्या होता है, चार्ज और सेंटर ऑफ चार्जेस के बीच का, दोनों प्लस क्यू माइनस क्यू के बीच का सेपरेशन। तो एन की वैल्यू कितनी आ रही है इससे, टू, तो टेन एन कितना हो जाएगा ट्वेंटी, तो अपना इसका आंसर बन जाएगा ट्वेंटी। कोई कंफ्यूजन इसमें? तो ये अपना यहाँ पे, अ, सॉल्यूशन कंप्लीट होता है। तो आपके जो भी, अ, डाउट्स हैं उनको आप नोट करें और आगे से इसका ध्यान रखें कि गलतियां वापस रिपीट ना हो। ओके बच्चों, thank you, all the best.